तो YouTube से फुल टाइम इनकम बनाना चाहते हैं आप।
पैसा ही पैसा होगा। मस्त।
आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि YouTube से एक्चुअली किस किस तरह के इनकम यहाँ पे पॉसिबल हो पाते हैं, किस तरह के माइलस्टोन्स जो हैं नीडेड होते हैं आपको एक अच्छा लेवल ऑफ इनकम बनाने के लिए, एंड उन माइलस्टोन्स के अगेंस्ट आपको इंडिया में किस तरह का इनकम यहाँ पर YouTube से मिल सकता है, so that you can plan your career. अगर आप YouTube में करियर करना चाहते हैं तो properly. Guys, welcome to this video. So guys, welcome to Financial Funda. मेरा नाम है Shivam एंड आगे बढ़ने से पहले एज ऑलवेज लाइक बटन जरूर दबा दें एंड चैनल पर सब्सक्राइब करना मत भूलें। Let's move to talking about कि YouTube पे आप अपना करियर कैसे बना सकते हैं, income and all of these things. तो guys, first of all I hope आपने पता कर लिया है कि आप किस तरह के वीडियोस बनाना चाहते हैं, because अगर आप उस तरह के वीडियोस बनाएंगे जो सिर्फ ज्यादा पैसा बनाती हैं then आप थोड़ा प्रॉब्लम में आने वाले हैं, because YouTube बहुत ही हार्ड है एंड बहुत ही सारे अलग अलग क्वांटिटी में और अच्छी क्वालिटी में आपको वीडियोस बनाने पड़ते हैं। And sometimes it takes years before you see some kind of income. For some people बहुत ही जल्दी से हो जाता है, फॉर सम पीपल जो है कुछ टाइम लग जाता है। तो अगर वो टाइम आ गया और बहुत ही टाइम यहाँ पर लग गया आपको इनकम बनाने में, तो आप बोर हो जाओगे, आपका दिमाग खराब हो जाएगा, basically is what I am trying to say. तो I hope आपने डिसाइड कर लिया आप किस तरह के वीडियोस बनाना चाहते हैं। तो एक जो आप फंडा सोच सकते हैं, जो मैंने जब मैंने फाइनेंशियल फंडा स्टार्ट किया या स्टोइक वेल्थ स्टार्ट किया है, तो मेरे दिमाग में क्या गोल है? मेरे दिमाग में गोल है हंड्रेड वीडियोस का गोल है। सो, ऐसे कौन से टॉपिक्स हैं या ऐसा कौन सा ओवरआर्चिंग थीम है जिसके अगेंस्ट आप हंड्रेड वीडियोस बनाएंगे, इररिस्पेक्टिव ऑफ आपको कितने सब्सक्राइबर मिलते हैं, कितने फॉलोअर मिलते हैं। जस्ट आपको अगर मैं थोड़ा सा आइडिया देना चाहूँ यूट्यूब के बारे में, मिस्टर बीस्ट का नाम आपने सुना ही होगा, उसको उसके सौ वीडियोस में सौ सवा सौ सब्सक्राइबर ही मिले थे। M K B H D tech reviewer का आपने नाम सुना होगा, उसको उसके हंड्रेड वीडियोस में सेवेंटी टू सब्सक्राइबर्स ही मिले थे सिर्फ। Imagine how hard it is. Now अगर आपको वो चीज़ पसंद नहीं है एंड अगर आपने इस तरह के टॉपिक को चूज नहीं किया है जिसके बारे में आप रेगुलरली बात कर सकते हैं, जिसमें आप इंटरेस्टेड हैं, अगर डिप आया, यानी कि डिप एज इन बोरिंग का काम आया या इस तरह का काम आया जहां पे आपको ग्रोथ नहीं दिख रहा है, आप क्विट नहीं करेंगे, because the only people who survive on YouTube are the ones who don't quit, and that guys is the secret sauce. Number दो गाइस, अब बात करते हैं पैसे के बारे में। एंड डे वन से पैसे के बारे में मत सोचें, पहले सोचें कि आप अपने कंटेंट को कैसे बेटर कर सकते हैं, कैसे आप लोगों को ज्यादा टाइम रख सकते हैं। तो यूट्यूब के लिए क्या इंपॉर्टेंट है उसकी बात करेंगे तो आप सब फंडा, सीक्रेट, एल्गोरिदम वगैरह सब समझ जाओगे। यूट्यूब को इनकम कैसे आता है? यूट्यूब को इनकम आता है ज्यादा नंबर ऑफ एड्स दिखाकर। ज्यादा नंबर ऑफ एड्स यूट्यूब कब दिखा सकता है? एक ही विजिटर को, जब वो विजिटर यूट्यूब पे ज्यादा टाइम स्पेंड करे। अब यूट्यूब पे वो विजिटर ज्यादा टाइम कैसे स्पेंड करेगा? अगर वीडियोस जो यूट्यूब का एल्गोरिदम उस व्यूअर को सजेस्ट कर रहा है वो वीडियोस उसको इंटरेस्टिंग लगेंगे, एंड वो वीडियोस को वो देखता रहेगा। सो YouTube का एल्गोरिदम चाहता है कि वो अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियोस लोगों को दिखाए ताकि लोग ज्यादा टाइम YouTube पे स्पेंड करें एंड YouTube ज्यादा पैसा बनाए। अब आपके वीडियोस में क्या इंपॉर्टेंट है आपको समझ में आ गया? क्या दो चीजें इंपॉर्टेंट है, एक थंबनेल यानी और टाइटल स्लैश टॉपिक भी उसको आप बोल सकते हैं। दूसरा is what, it's retention, it's audience retention, यानी कि एक इंसान आपका वीडियो कितना टाइम देखता है। तो अगर आपका दस मिनट का वीडियो है, वो किसी ने सिर्फ दो मिनट तक देखा वर्सेस आपका पचास मिनट का वीडियो किसी ने दस मिनट देखा, तो पचास मिनट का वीडियो जिसने दस मिनट देखा उस वीडियो को ज्यादा भाव मिलेगा YouTube के एल्गोरिदम से एज कंपेयर टू the दस मिनट वाला video. So short form long form might not matter as much. अगर आप ज्यादा टाइम लोगों को YouTube पर रख सकते हैं, अपने वीडियो में जो है इंटरेस्टेड रख सकते हैं, जितना ज्यादा टाइम एक इंसान आपके वीडियो में स्पेंड करेगा उतना YouTube के एल्गोरिदम को खुशी होगी और आपको आपके एनालिटिक्स के थ्रू, ज्यादा व्यूज के थ्रू जो है आपको भी खुशी प्रदान की जाएगी जो है YouTube algorithm के द्वारा। अब इसको अगर मैं मॉनेटरी साइड पे मैप करना चाहूं तो मुझे क्या करना है? एड्स में पैसा बनता है, एक एक टर्म होता है C P M which is cost per mille. Per mille मतलब पर मिलियन नहीं, पर मिल मतलब one thousand. So cost per mille, या आप अगर basically from an advertiser stand point बात करूं तो मैं पर वन थाउजेंड व्यूज का कितना पैसा देने को तैयार हूं। सो, अगर एक एडवर्टाइजर है वो पर वन थाउजेंड व्यूज का आपके वीडियो में हजार रुपए देने को तैयार है, तो one rupee per view approximately, उसमें से यूट्यूब का कट चालीस पैंतालीस percent in fact, and R P M which is revenue per mille जो आपको यहाँ पर एडसेंस से आप बना सकते हो। एडसेंस में जो ये कॉस्ट पर मिल है या पर वन थाउजेंड व्यूज का जो कॉस्ट है, मार्केटिंग बिजनेस के वीडियोस में दो दो तीन तीन सौ रुपए आता है इंडिया में, गेमिंग में तीस रुपए से पचास साठ रुपए सत्तर रुपए की रेंज में, क्रिप्टो फाइनेंस ये सारे कैटेगरी में hundred to two hundred rupees के आसपास। तो ऐसे हर कैटेगरी का अलग है, व्लॉग्स का अलग है, इसका अलग है, उसका अलग, फलाना ढिमका, आप समझ गए राइट। ये जो डिटेल्स हैं ये आप गूगल करें आपको थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा, उससे आप थोड़ा सा गेज लगा सकते हैं कि आपके जब वन थाउजेंड व्यूज हो जाएंगे फॉर अ वीडियो आप अप्रोक्सीमेटली कितना पैसा बना सकते हैं। And by the way one thousand subscribers and four thousand watch hours in last three sixty five days is also important. Bot कतई मत लगाएं, मुझे मालूम है बहुत सारे लोग जो है बोलते हैं हम बॉट लगा के जो है फोर थाउजेंड आवर्स कर लेते हैं, उसका कोई फायदा नहीं होगा। यूट्यूब को आज नहीं तो कल उसको पता लग ही जाएगा और आपका चैनल वहां पर फ्लैग हो जाएगा और आप अटक जाओगे। So let's not do that, let's not hurry into it, because अगर आपको हजारों लाखों व्यूज नहीं आ रहे हैं तो एडसेंस से आप वैसे भी ज्यादा पैसा बना नहीं सकते, तो यूट्यूब पे मोनेटाइज हो या नहीं हो फर्क ज्यादा नहीं पड़ेगा। अब दूसरा जो इनकम का सोर्स आता है यहाँ पर वो आ जाता है अफिलिएट मार्केटिंग, प्रोडक्ट जो रिकमेंडेशंस हैं, ये सारी चीजें।
ये आप यूट्यूब मोनेटाइज्ड हो या नहीं हो तब भी आप दे सकते हो। तो अगर आपका तीन हज़ार सब्सक्राइबर वाला चैनल है बट आपके फोर थाउजेंड वॉच आवर्स नहीं हो रहे हैं, मैं आपको एग्जांपल दे सकता हूँ स्टोइक वेल्थ जो मेरा चैनल है इंग्लिश वाला, उसमें ऑलमोस्ट चार हज़ार सब्सक्राइबर्स हैं बट उसमें अभी फोर थाउजेंड वॉच आवर्स नहीं हो रहे, काफी नया चैनल है वो। सो because उसमें फोर थाउजेंड वॉच आवर्स नहीं हो रहे, वो चैनल में एड्स नहीं है, डजेंट मैटर। मैं अगर किसी किताब की बात करता हूँ, मैं अमेजॉन का अफिलिएट लिंक नीचे दे सकता हूँ, उसका चार परसेंट मेरे को अमेजॉन देता है, रादर बुक्स में दस परसेंट, इलेक्ट्रॉनिक्स में चार परसेंट। तो अगर आप टेक रिव्यू वाले वीडियोस बनाने वाले हैं तो you are in luck, because जब आप पचास हज़ार का कोई आदमी जो भी इंसान है वो मान लो आपने किसी टीवी का रिव्यू किया, उसने पचास हज़ार का टीवी खरीद लिया, आपको चार परसेंट उसका यहाँ पर मिलता है। ना ही सिर्फ इतना, आप जब अमेजॉन के अफिलिएट लिंक्स डालते हो तो आपके अफिलिएट लिंक पे क्लिक करने के बाद उस इंसान के कार्ट में जितनी भी आइटम्स थी, अगर उसने चौबीस घंटे के अंदर अंदर उसको चेकआउट कर लिया तो वो कार्ट के अंदर हर आइटम जो रखी हुई थी, चाहे वो बेबी पाउडर हो चाहे वो कच्चा बनियान हो, आपको उसका एक X percentage Amazon as an affiliate revenue देगा ही देगा। And that is a very very good thing about Amazon. But in parallel अगर आपका तीन चार हजार सब्सक्राइबर वाला चैनल है तो छोटे ब्रांड्स एंड स्टार्टअप्स आपके साथ कोलैब कर सकते हैं एंड आपको five thousand six thousand rupees की रेंज में जो है पे कर सकते हैं वीडियो का एंड वीडियो में उनके प्रोडक्ट के बारे में बात करने का एंड लिंक देने का। And this does provide for a very very lucrative deal जब आपका छोटा चैनल है तब भी, स्पेशली अगर आपका छोटा चैनल है एंड आपका ऑडियंस रिटेंशन और व्यूज अच्छा है एंड आप you reach out to that startup and you show them your numbers, there is a big chance कि आपको पाँच छह हजार पर वीडियो यहाँ पर मिल सकता है। So there is a lot of potential when it comes to making money on YouTube and choosing YouTube as a career. Now ये स्पॉन्सरशिप्स हो गई, हमने ब्रांड डील्स की बात कर ली, बहुत ही क्विकली हमने एड्स की बात कर ली, बट इससे कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज जो है हम भूल गए, वो है गाइस आपका थोबड़ा और आपका जो पर्सनल ब्रांड है जो उससे बड़ा होगा। अगर आप अपना फेस नहीं लगाते, आप फेसलेस चैनल बनाना चाहते हैं, by the way faceless channel पे भी मैं एक वीडियो प्रिपेयर कर रहा हूँ, नीचे कमेंट में छोड़ दें अगर आपको वो वीडियो देखने में इंटरेस्ट है तो। By the way but let's say आप फेसलेस चैनल बनाना चाहते हैं, what are the opportunities then? So faceless channel में थोड़ी सी अपॉर्चुनिटीज अलग हो जाएंगी, वहां पे पर्सनल ब्रांडिंग वाला पार्ट हट जाएगा बट बाकी की सारी चीजें रह जाती हैं। बट अगर आप फेस वाला चैनल बना रहे हैं तो पर्सनल ब्रांडिंग वाला पार्ट आ जाता है। तो let's say आप मार्केटिंग के बारे में बात कर रहे हैं, सो लॉट ऑफ कंपनीज या लॉट ऑफ स्टार्टअप्स आपको रीच आउट कर सकते हैं, आपको बोल सकते हैं यार हमारे लिए भी मार्केटिंग हेल्प कर दो, हमने आपका वीडियो देखा, हमको वीडियो बहुत अच्छा लगा। ऐसे भी लोग हो सकते हैं जो बोल सकते हैं भाई आप मार्केटिंग अच्छी कर रहे हो, आप अच्छा एडवाइस देते हो, क्या आप मेरे साथ वन आवर का सेशन लोगे? सो मैंने ये किया है, राइट। मैंने मेरे यूट्यूब के वीडियोस बनाए हैं, उसके थ्रू मुझे क्लाइंट्स भी मिले हैं, उसके थ्रू मैंने स्टूडेंट्स को पढ़ाया भी। So about two thousand five hundred rupees से three thousand five hundred rupees per hour मैंने मार्केटिंग एंड मार्केटिंग का बैक एंड फोर्थ करने का, ब्रेनस्टॉर्मिंग करने का भी चार्ज किया है फॉर पीपल जो क्लाइंट्स लाना चाहते थे, क्लाइंट्स के साथ काम करना चाहते थे या किसी क्लाइंट की स्ट्रैटेजी के साथ, स्ट्रैटेजी के ऊपर रादर मेरे साथ ब्रेनस्टॉर्म करना चाहते थे। So I have also done those kind of sessions. तो इस तरह के ब्रेन ब्रेनस्टॉर्मिंग एंड इस तरह के अपॉर्चुनिटीज जो है आपके लिए और भी ज्यादा ओपन हो जाते हैं। एंड पोटेंशियल, जब हम पैसे की बात करें, अगर आप एजुकेशन सेक्टर में कुछ बना रहे हो तो एक दो तीन जो रेवेन्यू स्ट्रीम्स आपके लिए जनरेट होती है, you are looking at a very very good and lucrative revenue, specially अगर आप tier two tier three cities में रहते हैं तो तो बिल्कुल ही आप बहुत ही अच्छा पैसा उस हिसाब से बना सकते हो based on your cost of living as well. अगर अब बात करें हम पैरेलल में कि करियर अपॉर्चुनिटीज या job opportunities, hundred percent yes, ना ही सिर्फ बिजनेस अपॉर्चुनिटीज, आपको अगर आप एजुकेशन सेक्टर में वीडियोस बना रहे हैं तो आपको जॉब अपॉर्चुनिटीज भी यहाँ पर ओपन होती है। बहुत सारे जॉब ऑफर्स रेगुलरली जो है आपको यहाँ पर मिलते रहते हैं। अगर आप एजुकेशन सेक्टर में नहीं बना रहे, व्लॉग्स बना रहे हो, इस तरह की बना रहे हो, तो आपका मेजॉरिटी जो इनकम आएगा वो स्पॉन्सरशिप्स के थ्रू आएगा। सेकंड हाईएस्ट अगर आपके व्लॉग्स अच्छे चल रहे हैं तो that is going to be AdSense and affiliate revenue. अगर आप टेक रिव्यूज, प्रोडक्ट रिव्यूज इस तरह की चीजें कर रहे हैं तो आपका मेजॉरिटी चंक ऑफ जो रेवेन्यू आने वाला है वो स्पॉन्सरशिप्स और अफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू आएगा। And AdSense is going to be your third biggest revenue source. Now इसमें एग्जैक्ट नंबर्स अगर आप जानना चाहते हैं मुझे नीचे कमेंट्स में जरूर बताएं कि आप उसमें इंटरेस्टेड हैं। I talk to a few friends of mine जो यूट्यूब करते हैं अलग अलग नीश में, अलग अलग कैटेगरी में, छोटे से बड़े साइज लाइक तीस हजार से लेके वन मिलियन प्लस के जिनके चैनल्स हैं। I can talk to them and see अगर वो नंबर्स अपने शेयर करने को तैयार हैं तो I can try and get a video done आप लोगों के लिए। तो उसके लिए भी आप जो है लाइक बटन जरूर दबा दें एंड चैनल पर सब्सक्राइब रहें गाइज। आपके जो भी क्वेश्चंस हैं नीचे कमेंट्स में आप छोड़ते रहें। आने वाले टाइम में बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूँ इस चैनल पे guys. This is Shivam signing off, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।